जय हिंद प्यारे छात्रों, आपको इस क्लास में स्वागत है। ये <clears throat> crop improvement in rabi crop, इसमें आपको हम लेक्चर फर्स्ट में बताते हैं कि कौन-कौन से पॉइंट। इसमें पहले आपको हम वीट क्रॉप इम्प्रूवमेंट के बारे में बताते हैं। बेसिकली आप लोग वीट क्रॉप को फोर्थ सेमेस्टर में पढ़े ही होंगे, आपको कॉमन चीज़ तो वीट वीट <clears throat> का पता ही होगा, लेकिन इसका इम्प्रूवमेंट कैसे इसकी तैयारी करते हैं इसके बारे में हम लोग देखते हैं। तो बेटा सबसे पहले <clears throat> वीट में जान लेते हैं कि इसका बॉटनिकल नेम क्या होता है। जो इसका बॉटनिकल नेम ट्रिटिकम एस्टिवम होता है। ये किस फैमिली से बिलोंग करता है, तो ये आपका पोएसी या इसको हम ग्रेमनी फैमिली कह सकते हैं, पोएसी या ग्रेमनी फैमिली से बिलोंग करता है। ये चीज़ इसमें आपको जानना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अगला अगर हम देखें कि गुणसूत्र की बात करते हैं तो अपने यहाँ अगर अलग-अलग प्रजाति की बात करें, भारत में अगर बेसिकली बात करें तो भारत में सबसे ज़्यादा खेती ट्रिटिकम एस्टिवम की की जाती है, और फिर ट्रिटिकम डाइकोकम की, और फिर ट्रिटिकम ड्यूरम की। मीन्स बेसिकली सबसे ज़्यादा ट्रिटिकम एस्टिवम जो लगभग पंचानवे परसेंट एरिया में ट्रिटिकम एस्टिवम ही की जाती है, ट्रिटिकम ड्यूरम फोर परसेंट और ट्रिटिकम डाइकोकम वन परसेंट एरिया में केवल इसकी खेती की जाती है। और अगर इसके हम क्रोमोसोम की बात करते हैं तो ट्रिटिकम एस्टिवम इसका होता है 42, कितना होता है बेटा? 42, बयालीस होता है। और ट्रिटिकम ड्यूरम इसका होता है 28, ट्रिटिकम ड्यूरम इसका 28 और ट्रिटिकम डाइकोकम इसका भी 28 क्रोमोसोम नंबर होता है। इसमें बेटा क्योंकि क्रॉप इम्प्रूवमेंट है तो इसमें भी पूछ सकता है कि इसका क्रोमोसोम नंबर कितना होता है, तो ट्रिटिकम एस्टिवम का तो 42 होगा, उसके बाद में ट्रिटिकम ड्यूरम और ट्रिटिकम डाइकोकम का अलग होता है। अगर अगर आगे देखें बेटा कि इसका वर्जिन प्लेस कहाँ होगा, तो इसका वर्जिन प्लेस साउथ एशिया या इसी को हम इथोपिया, इसका प्राथमिक तो साउथ एशिया है, और अगर हम सेकेंडरी सेंटर ऑफ ओरिजिन देखें तो क्या है, इथोपिया के रूप में इसको जाना जाता है। डिस्ट्रीब्यूशन की अगर बात करें तो आप जानते हैं कि धान के बाद सबसे ज़्यादा उगाई जाने वाली जो खेती है वो आपका गेहूं का ही है। और इसमें पूरे देश में फर्स्ट ऑर्डर पर अगर देखेंगे चाइना, तो चाइना के बाद दूसरा नंबर भारत का है सबसे ज़्यादा उगाने का। रसिया, यूएसए, फ्रांस, कनाडा, ये सब ज़्यादातर इसके ग्रोइंग स्टेट है। भारत में अगर देखें तो सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में गेहूँ की खेती की जाती है। और इसके अगर हम बायोलॉजिकल दृष्टिकोण से देखें तो भारत में विश्व द्वितीय स्थान पर ही है। खाद्यान्न उत्पादन में धान के बाद दूसरा इसका स्थान है। भारत में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पंजाब इन राज्यों में ज़्यादा मात्रा में गेहूँ की खेती की जाती है। और उत्पादकता के दृष्टिकोण से देखेंगे तो पंजाब का पहला स्थान है, मतलब प्रति हेक्टेयर उत्पादकता दर जो देखेंगे तो पंजाब का पहला स्थान है, जो ज़्यादा इसका उत्पादकता है। और अगर इसके हम थोड़ा सा फीचर के बारे में बात करते हैं, इसका अगर बायोलॉजिकल करेक्टर के बारे में बात करेंगे तो बेटा ये जान लीजिए कि अगर गेहूँ के आटे की बात करते हैं तो उसमें कौन सा ग्लूटीन नामक प्रोटीन इसमें पाया जाता है, जिससे अच्छी चपाती बनता है, रोटी अच्छी उसकी बनती है। और गेहूँ की अगर हम बेटा पुष्पक्रम की बात करते हैं तो गेहूँ के पुष्पक्रम को स्पाइक प्रकार का इसमें पुष्पक्रम होता है। अगर हम गेहूँ के बीज की बात करें तो गेहूँ के बीज को करियोप्सिस कहते हैं, भी क्लियर होगा आपको। और उसके अगर हम बात करें कि इन्फ्लोरेसेंस की बात करें तो उसको इरा और हेड के नाम से भी जानते हैं, और उसको इन्फ्लोरेसेंस को बताया मैंने कि स्पाइक के नाम से इसको जानते हैं। और वीट में अगर देखें तो अगर एक एंथर मतलब एक परागकोश में एक हज़ार से लेकर के चार हज़ार तक परागकण इसमें उपस्थित होते हैं, जो प्रमुख मात्रा में पाए जाते हैं। आगे अगर आप देखें कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, मीन्स किसी भी फसल का जो ब्रीडिंग कराने का नाम ही है क्रॉप इम्प्रूवमेंट, इम्प्रूवमेंट कराने का उद्देश्य क्या है, जैसे breeding for high yield, high grain yield, मतलब अनाज का ज़्यादा उपज लेना। उसके बाद में breeding for good quality, high अच्छे तरीके से उसकी जो बालियां हैं वो अच्छे तरीके से हों, अच्छा प्लांट हो, और वो प्लांट कैसा हो, डिजीज, इंसेक्ट और मॉइस्चर, इन सबसे क्या हो, टॉलरेंट हो, मतलब जिससे उसकी उत्पादन करने की क्षमता अच्छी हो, उत्पादन में कोई कमी ना आए। अगर फिर बात करते हैं कि इसका मिनरल, मॉइस्चर और हीट, इस सब के लिए भी क्या हो, अच्छे तरीके से टॉलरेंस होना चाहिए। और फिर अगर हम इस प्लांट के बारे में बात करते हैं कि थोड़ा सा ब्रीडिंग प्रोसीजर के बारे में बात करेंगे तो ब्रीडिंग प्रोसीजर से थोड़ा सा पहले हम अगर हम देख लें तो गेहूँ में पॉलिनेशन कैसा होता है। तो गेहूँ में सबसे ज़्यादा अगर माध्यम की बात करते हैं तो यह वायु के द्वारा सबसे ज़्यादा इसमें परागण होता है। और गेहूँ सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप है, भी आप जानते हैं पर परागण की क्रिया वन परसेंट से भी कम होता है। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं कि यह सेल्फ पॉलिनेटेड क्रॉप के रूप में माना जाता है। और इसमें ब्रीडिंग के लिए अगर देखेंगे तो सबसे पहला पॉइंट होता है इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन का अर्थ यहाँ पर क्या होता है? इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्शन का अर्थ होता है कि पुनर्स्थापन करना, मतलब जैसे कहीं से एक बीज ला करके और दूसरे बीज को यहाँ पर स्थापन करना। जैसे जानते हैं कि सोनोरा चौंसठ या लारमा राजू ये बीज बाहर से ला करके और यहाँ पर डेवलप किया गया था, सोनोरा चौंसठ या लेरमा राजू, इसको <clears throat> बाहर से ला करके और यहाँ पर इसको डेवलप करके उगाया गया था। तो इसका क्या किया था, पुनर्स्थापन किया गया था। इसका इंट्रोडक्शन उसी कहते हैं। जैसे मान लो कोई बीज है एक राज्य से दूसरे राज्य में या एक देश से दूसरे देश में ला करके उसको तैयार किया जाता है या उगाया जाता है, तो उसी को हम क्या कहते हैं बेटा, उसी को इंट्रोडक्शन कहते हैं या पुनर्स्थापन के नाम से जानते हैं। द्वितीय पुनर्स्थापन में दो किस्मों को लाया गया था, एक है सोनालिका और एक है कल्याण सोना। इन दोनों प्रजातियों को भी दूसरे राउंड में इन प्रजातियों को लेकर के आया गया था। आगे इसमें अगर आप बेटा देखेंगे तो गेहूं में pure line selection, pure line selection में क्या होता है, इसमें कई किस्में इससे इन सिलेक्शन के द्वारा विकसित की जा चुकी हैं। आप लोग ऑलरेडी प्लांट ब्रीडिंग पढ़ चुके होंगे तो उसमें pure line selection, mass selection क्या है ये आप जान सकते हैं। तो प्योर लाइन सिलेक्शन इसमें जैसे N P four six twelve या P B eight nine eleven या आप लोग इसमें आप देख सकते हैं कि इसमें और जैसे K forty six, K fifty three, K fifty four ऐसी वैरायटियाँ इसमें डेवलप की गई हैं। प्योर लाइन सिलेक्शन में होता क्या है कि बेटा कि जैसे कोई क्रॉप है, एक मान लीजिए आपकी फील्ड है गेहूं की, इसमें से अलग-अलग करेक्टर के आधार पर और उन करेक्टर के आधार पर बीजों को अलग करके और फिर उन्हीं करेक्टर के आधार पर अगली पीढ़ी में उनको लाइन में लगाते हैं और ऐसे छः से सात पीढ़ी तक अच्छे वंशक्रम वाले बीजों का चुनाव कर दिया जाता है। तो ये आपका हो गया बेटा। अगला होता है यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन या सिलेक्शन, तो संकरण, तो वंशावली की विधि ये इसके द्वारा भी कुछ किस्में विकसित की गई हैं, जैसे के सिक्सटी फाइव या डब्ल्यू एल सात सौ ग्यारह या मालवीय बारह, ऐसी प्रजातियाँ इसमें डेवलप की गई हैं। इसी में अगर देखें तो आ, दूसरे सेक्टर में अगर देखें तो इसके द्वारा भी कुछ प्रजातियाँ विकसित की गई हैं, जैसे I W P seventy two या M L K S eleven, ऐसी भी प्रजातियाँ इसमें डेवलप की गई हैं। आगे आप देखेंगे तो इसमें बैक क्रॉस या बैक क्रॉस मेथड या एंड ब्रीडिंग के मेथड, या इसमें आप कह सकते हैं, हम पहले देख लेते हैं कि म्यूटेशन ब्रीडिंग, कि म्यूटेशन ब्रीडिंग के अंतर्गत कौन से ब्रीडिंग के पार्ट प्रमुख तौर पर आते हैं। तो इसमें अगर आप देखेंगे तो म्यूटेशन मतलब जैसे सोनोरा चौंसठ एक लाल दाने वाली किस्म है, जिसमें गामा किरणों के द्वारा म्यूटेंट करके या म्यूटेंट कराकर और अन्य किस्में इसको डेवलप की गई है, जैसे अंबर ग्रीन होते हैं, और इस प्रकार से आ, सोनोरा को गामा किरण के द्वारा उस वैरायटी को क्या क्या कर दिया गया है, म्यूटेंट कर दिया गया है। तो इस प्रकार से भी चाहे उसको अंबर ग्रीन या रेड कलर से वो चेंज हो जाता है, तो इस प्रकार से ये भी इसमें भी म्यूटेंट वैरायटी के रूप में चेंज होता है। इसके लिए डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन जी ने ये प्रक्रिया को ज़्यादातर डिस्कवर्ड किया था, उसमें उन्होंने देखा था। या ऐसे म्यूटेंट में एक और है लार्मा राजू, ये भी लाल दाने वाली किस्म है और इसको गामा किरणों द्वारा परिवर्तित करके इसको पूसा लार्मा के रूप में विकसित किया गया। तो ये भी एक प्रकार का क्या है बेटा, म्यूटेंट वैरायटी है। उसके बाद में और प्रजातियां भी विकसित की गई, जैसे गेहूं के बौने पल के लिए एक जीन उत्तरदायी होता है, उसका नाम है नोरिन टेन। तो इसको ग्रीन रेवोल्यूशन के समय, हरित क्रांति के समय इस जीन को ला करके और यहाँ पर इसको डेवलप कराया गया था। जीन क्या था, यहाँ पर डेवलप कराया गया था, उसमें डेवलप करा करके और जो यहाँ की टाल वैरायटियाँ थी उसको डार्क करने की बात की गई थी। अब आगे देखते हैं कि गेहूं के लिए कौन-कौन से ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट प्रमुख तौर पर यहाँ शामिल हैं, जैसे international maize and wheat improvement centre Mexico, या फिर directorate of wheat research Karnal, या all India coordinated wheat improvement project, ये आपका ये भी करनाल में है। तो यहाँ से ज़्यादातर गेहूं की नई नई प्रजातियाँ विकसित की जाती हैं और उनको अच्छे तरीके से डेवलप करते हैं।
तो इस तरीके से हाइब्रिड बीट कौन कौन से हैं, बैक क्रॉस ब्रीडिंग क्या है। तो इस तरीके से बेटा गेहूं की फसल को प्रमुख तौर पर डेवलप करते हैं। लगभग सभी क्रॉप में यही सारे चीज़, चाहे वो आपका वीट हो चाहे बोट हो, जो भी रबी सीजन के जिससे सीरियल क्रॉप है, पल्स क्रॉप है, या आपका वेजिटेबल क्रॉप्स है, जो भी क्रॉप्स हैं उसको कैसे डेवलप करना है, लगभग मेथड उसका यही है कि कौन-कौन से वैरायटीज अच्छे तरीके से डेवलप करके और उनको तैयार किया गया है। इस तरीके से एक एक बार के बारे में देखते हैं। जैसे नोरिंगटन के बारे में आपको मैंने बताया ही कि यह गेहूं की पहली बौनी जीन है जिसको नॉर्मन ई बोरलाग द्वारा मैक्सिको से 1960 में विकसित की गई थी। भारत में सर्वप्रथम उन्नीस में बौनी किस्में जैसे सोनोरा तिरसठ या सोनोरा चौंसठ या लारमा राजो, ये सब व्यावसायिक रूप से खेती के तौर पर इसको किया गया था। ऐसे अगर देखें कि सिंगल जीन डार्क वैरायटी जैसे इसमें सोनालिका है, लारमा राजू चौंसठ है, सुजाता है। अगर देखें डबल जीन डार्क वैरायटी जैसे प्रभात है, एच डी तेईस उनतीस है, कल्याण सोना है, सोनोरा चौंसठ है या फिर छोटी लारमा है, तो ये सब भी डेवलप किया गया था। ट्रिपल जीन बौनी किस्में अगर देखें जैसे बेटा हीरा है, मोती है, लाल बादशाह है, इन सबको प्रमुख तौर पर डेवलप किया गया था। तो ये वैरायटियां हैं जो प्रमुख तौर पर डेवलप की गई हैं इम्प्रूवमेंट के लिए। धन्यवाद।